हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन हो चुकी है सुबह। थोड़ा सा मैं लेज़ी लेज़ी फील कर रही हूँ कि मेरी तबीयत थोड़ी नहीं सही थी। तो चलिए काम तो करना ही है, काम तो रुकने वाला नहीं है हमारा। काम तो हमें डेली ही करना होता है तो हम चलेंगे अपने बिस्तर को सही कर लेंगे, अच्छे से अपने बिस्तर को कर लेंगे फोल्ड और अपना दिख फिर अपने जगह पर उसे हम रख देंगे। तो हम आ चुके हैं अपने आँगन पर तो कि हमारे घर के लोगों ने बहुत सारा गंदगी फैला के रखा है ना, उसे हम सही करेंगे। तो उसके पहले हम करेंगे कर लेंगे ब्रश ब्रश करेंगे, पहले मैं ब्रश कर लूँगी, उसके बाद ही मैं कोई काम करूँगी। अच्छे तरीके से ब्रश करने के बाद मैं आ गई हूँ अपने किचन में और किचन में भी गंदगी फैली हुई है, जो कि फिर हम उसे साफ़ करने से पहले हम पानी पी लेंगे। दो ग्लास पानी पियेंगे, गुनगुना पानी पीने से बहुत सारे फ़ायदे हैं सुबह सुबह आप भी पिया करिए। तो मैंने दो ग्लास पानी अच्छे से सिप सिप करके बैठ के आराम से पिया है, जिससे हमारे जो, हमारा जो सुबह सुबह हम फ्रेश होंगे तो अच्छी तरीके से हमारा पेट साफ़ हो जाएगा। तो फिर हमने ले लिया है पानी, उसके बाद मैं सफ़ाई अभियान में जुड़ जाऊँगी, जो कि सफ़ाई करना बहुत ही इम्पोर्टेंट। तो पहले मैं झाड़ू लगाऊँगी, पूरे घर में अच्छी तरीके से झाड़ू लगाऊँगी। देखिए मैंने कोने कोने में एक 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 कोने को अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। मैंने आँगन में, फिर मैं गैलरी में, गैलरी को भी अच्छे से कोने कोने से साफ़ कर लूँगी। देख सकती हैं आप कितनी अच्छी धूप आ रही है बाहर से, जो कि बहुत ही एनर्जेटिक फील होता है। तो फिर मैं अपने रूम को साफ़ कर लूँगी, रूम को भी अच्छी तरह से साफ़ करूँगी। ये पूजा रूम है, उसमें हम लोग सोते भी हैं। क्या कर सकते हैं, इतना बड़ा घर है, उस पर भी हम पूजा रूम में ही सोते हैं, क्योंकि हम चार पाँच ही लोग हैं। तो फिर हम अपने किचन को साफ़ करने में लग जाएँगे। किचन को भी अच्छी तरह से साफ़ करेंगे, पहले बर्तन को हटाएँगे, फिर उसके बाद गैस को साफ़ करेंगे। गैस को अच्छे से साफ़ करने के बाद क्यूटीज़ देख सकती हैं, बहुत सारी गंदगी हो रखी है बर्तन को। बर्तन को हम ले जाके पीछे रख देंगे, बर्तन धुलने वाले आएगी उसको साफ़ करेगी। तो मैं भी बहुत थक चुकी हूँ, फिर भी हमें सफाई तो करनी है। उससे पहले हम ले लेंगे चाय, चाय पी लेंगे जिससे मुझे थोड़ा एनर्जेटिक फील होगा। फिर मैं उसके बाद करूँगी पोछा, उसके बाद ही मैं पोछा लगाऊँगी, चाय पी लूँगी। चाय पी के आराम से उसके साथ एक बिस्किट, दो बिस्किट तो खाना बनता ही है, चाय और बिस्किट ना हो तो क्या ही मज़ा। फिर मैंने चाय बिस्किट कर लिया। अब पोछा लगाने के लिए हम तैयार हो जाते हैं। तो चलिए पोछा लगा लेते हैं फटाफट से। मैं पोछा लगाना स्टार्ट कर दी हूँ और पहले मैं आंगन से स्टार्ट की हूँ। ये हम लोग इसको बरामदा बोलते हैं, सॉरी आंगन नहीं, बरामदे से स्टार्ट करते हैं। बरामदे से स्टार्ट करते हैं, पोछते पोछते मैं बहुत थक चुकी हूँ, फिर भी हम जारी रखेंगे पोछा लगाने को। पोछा लगाना हमने जारी रखा है। फ्रिज के पास भी देखिए इतने सारे कपड़े, कपड़े का तो हमारे ढेर ही बना रहता है। फिर उसके बाद हम अपने आंगन एरिया को साफ़ करेंगे, फटाफट से साफ़ करेंगे, क्योंकि साफ़ करने के बाद भी हमारे पास बहुत सारे काम हैं आंगन। सो सफाई हमारी हो चुकी है, मैं आपको दिखा देती हूँ। मेरे पूरे घर में अच्छी तरह से चमचमाता हुआ मैंने घर को अच्छे से पोछा लगा के चमचमा कर दिया। देख सकती हैं आप अच्छे से पूरे किचन की एंड रूम की, मेरे आगे वाला रूम है इसको भी साफ़ कर दिया। देन मैंने अपने गैलरी को भी अच्छी तरह से पोछा ओछा लगा के और बाहर का सीन में थोड़ा सा दिखा देती हूँ। फिर हम ऊपर आ गए अपने रूम में, ये देख सकती हैं मेरा रूम है। मैं अपने रूम में आ गई, बहुत थक गई हूँ, बैठी वेट कर रही हूँ कि कितने थक गई हूँ। मैं थोड़ा सा रेस्ट कर रही हूँ। रेस्ट करने के बाद मैं ले लेती हूँ अपने कपड़े नहाने के लिए। तो मैंने ये पिंक सा क्यूट सा ड्रेस चूज़ किया है जो कि विंटर्स के लिए बहुत ही अच्छा है। फिर हम नहाने के लिए तैयार हो जाएंगे, अपने कपड़े टांग लेंगे। फिर उसके बाद ये मेरा मामाअर्थ का face wash and then body lotion जो कि बहुत ही अच्छा है। फिर हम नहा वहा के ऊपर आ चुके हैं, तो क्यूटीज़ अच्छी तरह से नहा लिया है। मेरी ग्लोइंग स्किन देखकर तो आप जान ही होंगे मामाअर्थ का फेस वॉश कितना अच्छा है। फिर हम कर लेंगे skin care. Skin care kit देख सकती है कितना क्यूट सा स्किन केयर किट है हमारे पास। तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ स्किन केयर कैसे करते हैं। पहले अपने फेस पर टोनर लगाएंगे। मैंने गुड वाइब्स का टोनर लिया, आप गुलाब जल भी ले सकती हैं। फिर उसके बाद डैब डैब करके फाइव मिनट के लिए इसको हम रेस्ट देंगे। उसके बाद हम अप्लाई करेंगे सीरम। आप कोई भी सीरम ले सकती है, मैंने मार्स का लिया है, मार्स को मुझे पसंद है। ऐसे डायरेक्ट फेस पे नहीं, अपने हाथों पे निकाल के ड्रॉ, फिर अच्छे से डैब डैब करके अपने फेस पर अप्लाई कर लेंगे। अच्छी तरह से मसाज देंगे अपने फेस को, जिससे आपका ब्लड सर्कुलेशन थोड़ा फास्ट हो जाएगा। उसके बाद हम लेंगे क्रीम। क्रीम लेंगे मामाअर्थ की एंटी पॉल्यूशन क्रीम, जिसका वीडियो मैंने डाल रखा है, आप वीडियो चैनल पे जाके देख सकती हैं। फिर अच्छे से अपने फेस पर लगाएंगे मामाअर्थ की क्रीम और क्रीम लगा के अच्छी तरह से अपने फेस को हम देंगे मसाज, जिससे हमारा ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाएगा और हमारे फेस पर ग्लो प्रोवाइड करेगा। आप देख सकती हैं कैसे मैं कर रही हूँ मसाज। उसके बाद हमारा है थर्ड स्टेप, ये सनस्क्रीन। सनस्क्रीन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप घर में हो या बाहर, फेस पर सनस्क्रीन अप्लाई करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। फेस पर अच्छी तरह से मैंने सनस्क्रीन लगा लिया, ढेर सारा सनस्क्रीन लगाइएगा क्यूटीज़, क्योंकि हमें जो मोबाइल होती है हमारे फेस पर जो पड़ते हैं मोबाइल्स के लाइट्स, वो भी हमारे फेस के लिए अच्छे नहीं होते हैं। फिर लगाऊंगी मैं वैसलीन, जिसमें मैंने थोड़ी सी लिपस्टिक मिला के रखी है, जो डेली यूज़ में मैं अप्लाई करती हूँ। मैंने ये लगा लिया। उसके बाद हम कर लेंगे कोम। कोम करके अच्छे से रेडी हो जाऊंगी मैं। देख सकती हैं मैंने कोम कर लिया और कोम करके मैं ऐड करूंगी ब्लैक कलर का क्यूट सा हेयर बैंड, जिसे मैं क्यूटी क्यूटी से क्यूटी पाई लगूँ। ऐसा है नहीं, फिर भी मैं अपने आप को तो समझती हूँ थोड़े से, जो भी अपने आप को अच्छा फील कराने के लिए हमें अपने आप को अच्छा दिखना ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद हम कुछ पेट पूजा एंड पहले पूजा करेंगे। पूजा करने के लिए मैं मंदिर में आ चुकी हूँ, मैंने भगवान की पूजा की, देख सकती हैं मैंने दिए हुए जला दिए हैं, पूजा वूजा कर ली है। फिर मैं भोलेनाथ की पूजा करूँगी, इन्हें जल चढ़ाऊँगी। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
आप दिन भर में इसको ज़रूर बोलिए। फिर मैं इसमें थोड़ा सा अच्छा चढ़ा रही हूँ इनको, फिर उसके बाद इनको हम टीका लगाएँगे। टीका लगाना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। टीका लगाने एक लोटा जल सारे दुखों का हल ये होता है। क्यूटीज़ आप ज़रूर फॉलो करिए। मैंने लगा लिया है एंड मैं पूजा कर रही हूँ, अगरबत्ती लगा लिया है, फिर उनको माथा टेक लेंगे जिससे हमें बहुत सारा, उनसे बहुत सारा आशीर्वाद मिले और फिर हम अच्छे से अपने लाइफ में आगे बढ़ें और अब हर की सुख शांति के लिए भी प्रे करें। उसके बाद हमारी पूजा कंप्लीट हो चुकी है। देखिए मैंने बहुत अच्छे से टीका उका लगा लिया है। मेरे भोलेनाथ बहुत क्यूट से भोलेनाथ है मेरे। उसके बाद हम करेंगे पेट पूजा, बहुत ज़ोर की भूख लगी है। फिर मैं आ गई हूँ किचन पे। तो किचन में मैंने रात का ये है मेरा गाजर का हलवा, सब्जी, रोटी, इसको गर्म करेंगे एंड चटनी। हम रात का ही प्रिपेयर करके मैं रख लेती हूँ क्योंकि मुझे सब कुछ करना होता है, इसलिए मैं रात में ही प्रिपेयर करके रख लेती हूँ। फिर उसके बाद मैंने अपने भाई का नाश्ता निकाल लिया है, इसको हम लेके जाएँगे बाहर। बाहर दुकान हमारी शॉप है गोल्ड की, आप ज़रूर आइएगा। तो मैंने अपने भाई को दे दिया है नाश्ता। उसके बाद हम आ जाएँगे अपने टेबल पर। मुझे भी बहुत ज़ोरों की लगी है भूख, तो चलिए मैं भी कर लेती हूँ नाश्ता। तो मैंने लिया है गाजर का हलवा और खाते हुए आपको दिखा रही हूँ, आप भी देखिए कैसे मैं खा रही हूँ। <laughs> तो नाश्ता वाश्ता करने के बाद चलिए थोड़ी देर चलते हैं छत पर। विटामिन डी, विटामिन डी लेना भी बहुत ज़रूरी है। धूप में ज़रूर जाया करिए जिससे आपको विटामिन डी मिले, क्योंकि मुझे थोड़े दिन पहले मेडिसिन लेनी पड़ी थी क्योंकि मेरे विटामिन डी की कमी हो गई थी। तो बहुत तेज़ धूप है, बहुत सारा विटामिन डी मिलने वाला है हमें। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, मेरे घर के पास का एरिया दिखा देती हूँ, कितने बहुत अच्छा नहीं है, ठीक ठाक ही है। फिर मैं ये क्यूट सी बच्ची के साथ खेलती हुई नज़र आई, देख सकती हैं बहुत ही प्यारी क्यूट सी बच्ची है। फिर मैं नीचे आ गई, सो लिया मैं तो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी, तो सोचती हूँ खाना बनाने से पहले सो लेती हूँ। मैं सो लिया। फिर उसके बाद मैं उठी तो देखिए कितना ज़्यादा सो लिया, मेरे फेस में सूजन आ चुकी है। तो फिर मैंने सोचा चलो खाना बना लेते हैं। तो आज हम बनाएंगे दाल चावल। तो मैंने लिया कुकर, उसमें उसमें ऐड किया दाल। अब इसको दाल मैंने ऐड करके इसको फिर मैं दाल, ये दाल चढ़ा दिया है मैंने, फिर ये चावल चढ़ा दिया है। तो दाल चावल तो मैंने चढ़ा दिया है, सब्जी के प्रिपरेशन कर लेती हूँ। ये है मेरे पास बॉयल आलू, मैंने रात में बॉयल किए थे, एंड मटर। तो आलू मटर मैं बनाने वाली हूँ। उससे पहले मैं मिल्क लूँगी और उसको गर्म करूँगी। गर्म करके अपने दोनों भाई बहनों के लिए मैं मिल्क लेके जा रही हूँ, उनको दे दिया। फिर मैंने पी लिया, फिर मैं पी रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा एनर्जेटिक फील होगा। फिर उसके बाद मेरी सिस्टर आ चुकी है और मेरा हेल्प कर रही है मटर छीलने में, मेरे साथ हेल्प करा रही है खाना बनाने में। तो देख सकती हैं आप मेरा भाई कितना प्यारा है, ये हेल्प कर रहा है मेरे बर्तन लगाने में। तो देख सकती हैं आप हमारा खाना इतने अच्छे से रेडी हो रहा है। रेडी होने के बाद हम साथ में अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर लेंगे। मैं आ, थोड़ा सा लहसुन छील रही हूँ क्योंकि ये जो दाल में तड़का लगाएंगे ना तो लहसुन की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। फिर साथ में मेरी सिस्टर बना रही है सब्जी, जब मैंने उसे बोल दिया तो सब्जी बना लो, फिर मैं दाल बना लेती हूँ, तड़का लगा लेती हूँ। तो वो सब्जी प्रिपेयर कर रही है, मैं दाल प्रिपेयर कर रही हूँ। तो अच्छी तरह से हम दोनों ने साथ में बनाए दाल चावल। तो मैं ये देख सकते हैं हम थोड़ा मस्ती करते हुए, बात करते हुए खाने को बना रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा फील होगा। हम अकेले बनाती हूँ तो मैं थोड़ा बोर फील करने लगती हूँ। हमारा दाल रख चुका है। फिर देखिए आलू मटर की सब्ज़ी, विंटर में आलू मटर खाने का तो मज़ा ही अलग होता है। आप भी बताइए कमेंट में आपको कैसा लगता है। तो देख सकती है ये सब्ज़ी बना रही है और पोज मार रही है और पोज मारते मारते गायब हो चुकी और सब्ज़ी मुझे ही देखना पड़ा। तो ये ऐसे ही करती है क्यूटीज़। ये थोड़ा फिर उसके बाद एक खाने बैठ गई तो देख सकती है हमारा खाना रेडी हो चुका है। तो हम साथ में बैठ के खाना खाएँगे। खाना खा फिर बज चुके हैं शाम के पाँच। तो मैं सोच रही हूँ किचन को अच्छी तरह से पहले साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद ही हम कोई काम करेंगे, क्योंकि मैं सो गई थी थोड़ी देर के लिए, क्योंकि थोड़ा टायर्ड फील होता है इतना सारा वर्क करने के बाद, थोड़ा खाने के बाद तो नींद आ ही जाती है। तो मैं किचन को पहले अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी, उसके बाद ही मैं कुछ करूँगी। देख सकती हूँ बचे हुए खाने को निकाल के अच्छे से रख दिया है। फिर मैंने खाने को रखने के बाद किचन को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। देन हम प्रिपेयर करेंगे अपनी टी। शाम का चाय तो ही मज़ेदार होता है, क्योंकि शाम को चाय पीने का मज़ा ही अलग होता है। मैं अमूल दूध से चाय बनाती हूँ, आप कौन से दूध से बनाती हैं आप ज़रूर बताइएगा कमेंट में। मैं बना रही हूँ चाय, और चाय में थोड़ा सा पानी तो ऐड करेंगे ही, क्योंकि यहाँ थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड करते हैं, क्योंकि दूध वाली चाय सब नहीं पसंद करते, मुझे तो बहुत पसंद है। मैंने इसमें ऐड की चीनी और चाय पत्ती। फिर उसके बाद मैंने चाय रखने के बाद मैं थोड़ा सा मोबाइल देखने लग गई क्यूटीज़। उसके बाद मेरी चाय गिर गई, थोड़ी सी चाय गिर गई मोबाइल देखते देखते। तो क्या हुआ, चलो अब चाय पी ही लेते हैं। फिर मैं अपने चाय को निकाल लेती हूँ और निकाल के मैं ले आई हूँ टेबल पे। उसके बाद मैं टेबल पे आके बैठी तो मैंने देखा मेरे भाई ने लेके आया है गुजिया, वो भी बहुत अच्छा, इसको बोलते हैं चंद्रकला, तो सॉरी ये चंद्रकला है। तो मुझे देख के बहुत खुशी हुई। फिर उसके बाद में हमने ऑन किया के बी सी, उसके साथ मैंने लाया नाश्ता, सबको नाश्ता देके मैंने भी किया नाश्ता और खाया चंद्रकला। और ए बी सी देखते देखते मैंने पिया चाय। तो देख सकती हैं गरम गरम चाय, नमकीन और चंद्रकला मिठाई खाने के बाद मैंने अच्छे से चाय पिया। के बी सी देखने का, चाय पी के के बी सी देखने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो ये हुई मेरी नमकीन, जो मैं नमकीन ज़रूर लेती हूँ चाय के साथ। चाय वाय पीने के बाद खाना प्रिपेयर करने की बारी आई तो मेरी बहन आटा गूंथने को लग गई और सब्जी बना रही है। कहा दीदी मैं आज बनाऊंगी दम आलू, तो ये अपने पोज मार रही है और हंस रही है क्योंकि ये अच्छी नहीं दिख रही थी। और मेरा भाई बना रहा है थोड़ा सा नाश्ता, क्योंकि हमें लगी थी भूख, बज गए थे आठ और हमें लग गई थी भूख। विंटर में बहुत ज़्यादा भूख लगती है, तो ये बना रहा है नाश्ता। फिर मैंने उसको खाने के बाद हम रात में मैंने बनाई रोटी, रोटी बनाई और सबको खाना खाने को दिया। तो मैंने रोटी प्रिपेयर कर ली है अच्छी तरीके से, उसके बाद हम खाना खाएंगे। ये है मेरे भाई लेके आया मसाला पनीर और दम आलू चावल रोटी। तो ऐसे ही क्यूटीज़ हमारे पूरा दिन था, हमने पूरे दिन को कंप्लीट किया दूध पी के। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरा ये वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को like share subscribe. Thanks for watching.